चलिए आज हम लोग कक्षा दस के पहले पाठ यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, इसके दूसरे भाग को देखते हैं। इसके पहले हम लोगों ने पांच प्रश्नों के साथ पाठ को समझा था। आपको पता है कि मैंने आपसे बताया है कि हम छोटे-छोटे प्रश्नों के माध्यम से आपको प्रश्न भी बताएंगे और पाठ को समझाने का प्रयास करेंगे। यदि एक बार आप पाठ समझ लेंगे और किताब को अपने से पढ़ लेंगे और समझ में आ जाएगी तो बहुत चीज़ें आपको आसान हो जाएंगी, क्योंकि किताब से अच्छा ज्ञान देने वाला कोई नहीं हो सकता। तो मैं आपको बहुविकल्पी और अति लघुत्तरीय प्रश्नों के माध्यम से प्रश्न भी बताने का प्रयास कर रहा हूँ और पाठ की जो मुख्य चीज़ें हैं उन्हें समझाने का प्रयास करता हूँ। तो इस दूसरे भाग में हम लोग छः छठे प्रश्न से चलते हैं, क्योंकि पहले भाग में हम लोगों ने पांच प्रश्न को समझा था। तो चलिए पहले प्रश्न को देखते हैं। स्टेट जनरल, चाहे ऐसे लिखिए चाहे ऐसे स्टेट जनरल लिखिए है, यानी स्टेट जनरल क्या है? फ्रांस की प्राचीन संसद है, जर्मनी की प्राचीन संसद है, इंग्लैंड की प्राचीन संसद है, या इनमें से कोई नहीं। इसमें सही विकल्प क्या होगा? तो देखिए, जो स्टेटस जनरल है ये फ्रांस की प्राचीन संसद का नाम है। स्टेटस जनरल फ्रांस की प्राचीन संसद है। यदि विकल्प आएगा तो आप ऐसे चिन्ह तो लगा लेंगे, लेकिन मान लीजिए इसी प्रश्न को लिखने के लिए आ जाए कि स्टेटस स्टेट जनरल है क्या, तो चलिए देख लेते हैं कि स्टेट जनरल क्या है। देखिए, स्टेट जनरल हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे यह फ्रांस की प्राचीन संसद थी। जरा सा यहाँ पर समझ लिया जाए, फिर हम लोग आगे चलते हैं। देखिए, हम भारत की बात कर लें तो भारत में भी संसद है और देश को चलाने का काम संसद ही करती है। देश के लिए ना नियम बनाना, कानून बनाना, जनता को कैसे सुविधा दी जाएगी, सारे निर्णय इसी संसद में भारत लेती है। और भारत की संसद में भी के भी तीन भाग हैं। पहले भाग में राष्ट्रपति आता है, दूसरे में राज्यसभा आती है और तीसरे में लोकसभा। ये तीनों लोग मिलकर के देश को चलाते हैं भारत में, ठीक है। इसी तरह से फ्रांस में भी देखिए, आज से लगभग 800 साल पहले संसद थी। सोचिए कितने जागरूक लोग थे फ्रांस के कि आज से 800 साल पहले ही वहाँ का राजा संसद बनाया था। लेकिन ध्यान ये रहे कि यह संसद निरंक जो सम्राट था वो निरंकुश था। ऐसा नहीं कि संसद उस पर कोई अंकुश लगाती थी, लेकिन फिर भी उसने देश को, अपने राज्य को चलाने के लिए संसद का निर्माण किया था। तो फ्रांस की संसद में भी तीन भाग थे। फ्रांस की संसद में भी तीन भाग थे। जो पहला भाग था वो सामंतों का था। जैसे हमारे यहाँ पहले भाग में राष्ट्रपति आपने देखा तो यहाँ पे सामंत होते थे। दूसरा जो सदन था, दूसरा जो भाग था वो पादरियों का था, यानी दूसरे में जो वहाँ के चर्च के पादरी होते थे, जैसे हमारे यहाँ मंदिरों में पुजारी होते हैं तो वहाँ चर्च में पादरी होते हैं। संसद का दूसरा भाग जो है वो पादरियों का था और ये जो तीसरा भाग था ये वहाँ के आम लोगों का था। इसका यानी कि तीसरे भाग में जो है वहाँ के साधारण जनता का प्रतिनिधित्व करने वाले लोग रहते थे। और ये जो तीसरा भाग है जनसाधारण का, इसी को स्टेट कहा जाता था। ये जो जनसाधारण का तीसरा भाग था इसी को स्टेट कहा जाता था और ये जनता का प्रतिनिधित्व करता था। ठीक है, और देखिए इसका ये जो स्टेटस जनरल है इसकी जो पहली मीटिंग थी, अधिवेशन का मतलब मीटिंग, ये तेरह सौ चौदह ईस्वी में बुलाई गई थी और उस समय फ्रांस का जो राजा था वो फिलिप द फेयर था। ठीक है, ये मोटी मोटी चीज़ें इसमें हैं। अब चलिए हम लोग इसको पढ़ लेते हैं। मेरे ख्याल से बात समझ में आ जाए, आ गई होगी। ध्यान से जरा सा एक बार सुन लीजिए। स्टेट जनरल फ्रांस की प्राचीन संसद थी, इसमें तीन भाग थे। पहला सदन सामंतों का था, दूसरा सदन पादरियों का था और तीसरा वहाँ के जनसाधारण के लोगों का था। और इन जनसाधारण के लोगों को ही स्टेट कहा जाता था। और इसका पहला अधिवेशन जो है वो फ्रांस की क्रांति से, क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई थी। इससे चार सौ पचहत्तर वर्ष पहले तेरह सौ चौदह ईस्वी में इसकी पहली मीटिंग हुई थी और उस समय फ्रांस का सम्राट फिलिप द फेयर था। ठीक है, तो इसे आप लिख लेंगे, अपनी कॉपी में नोट्स बनाते चलेंगे। बात मेरे ख्याल से समझ में आ गई होगी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि स्टेट जनरल, स्टेट जनरल का नाम बदल, नाम बाद में बदल कर हो गया। यानी प्रश्न कह रहा है कि स्टेटस जनरल का नाम बाद में बदल करके क्या हो गया। विकल्प क ड्यूमा हो गया, विकल्प ख कांग्रेस हो गया, विकल्प ग नेशनल असेंबली हो गया, या इनमें से कोई नहीं। चलिए प्रश्न को एक बार फिर से आ, समझ लेते हैं। आपने इसके पहले भी देखा कि स्टेट जनरल फ्रांस की प्राचीन संसद थी जिसका नाम बाद में बदल गया। तो प्रश्न कह रहा है कि जब नाम इसका बदला तो स्टेटस जनरल, स्टेट जनरल से इसका नाम बदल के क्या रखा गया। तो इसका सही उत्तर होगा इसका नाम बाद में बदल करके नेशनल असेंबली रखा गया। हिंदी में इसे राष्ट्रीय सभा भी विकल्प हो सकता है। तो नेशनल असेंबली या राष्ट्रीय सभा दो में कोई एक विकल्प पूछे तो वही आप सही करेंगे। ये तो अगर प्रश्न ऐसे विकल्प पूछा तो आप चिन्ह लगा देंगे, बता देंगे लिख करके, लेकिन कहीं यही लिखने के लिए आ जाए कि भाई ये नेशनल असेंबली क्या है, जैसे आपने ऊपर देखा कि स्टेटस जनरल क्या है, उसी तरह नेशनल असेंबली क्या है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि नेशनल असेंबली क्या है।
देखिए, नेशनल असेंबली, इसको हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय सभा। फ्रांसीसी क्रांति के बाद, फ्रांसीसी क्रांति के बाद स्टेटस जनरल यानी फ्रांस की प्राचीन संसद का नाम बदलकर नेशनल असेंबली हो गया। अब पहले जो काम स्टेटस जनरल करती थी, अब वो काम कौन करने लगी? नेशनल, यानी देश को चलाने के लिए जो भी सुधार की आवश्यकता थी, जो भी कानून बनाने, बनाना था, वो कौन बनाने लगा? नेशनल असेंबली, ठीक है। और इसी को हिंदी में राष्ट्रीय सभा मैंने बताया, नेशनल असेंबली हो गया। अब फ्रांस के लिए कानून बनाने का कार्य राष्ट्रीय सभा यानी कि नेशनल असेंबली करने लगी। अपना कार्य समाप्त करके सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में राष्ट्रीय सभा भंग यानी कि समाप्त हो गई। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी, फिर से एक बार सुन लीजिए। देखिए, जब सत्रह सौ, जब सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी, फ्रांस में क्रांति हुई तो उसके बाद स्टेट जनरल भंग कर दिया गया। स्टेट जनरल को ख़त्म करके उसका नाम रख दिया गया राष्ट्रीय सभा, ठीक है। और अब यह राष्ट्रीय सभा जैसे पहले स्टेट जनरल कार्य करती थी, अब यह कार्य करने लगी और फ्रांस के लिए कानून का नियम, कानून और नियम अब नेशनल असेंबली में तैयार होने लगा। और यह नेशनल, नेशनल असेंबली ने फ्रांस में बहुत सुधार किए और अंत में सत्रह सौ इक्यानवे में जब इसका कार्य पूरा हो गया तो इसे समाप्त कर दिया गया, ठीक है। वही यहाँ पर लिखा गया है कि नेशनल असेंबली फ्रांसीसी क्रांति के बाद स्टेटस जनरल का नाम बदलकर नेशनल असेंबली हो गया, यानी राष्ट्रीय सभा हो गया। अब फ्रांस के लिए कानून बनाने का कार्य राष्ट्रीय सभा करने लगी। अपना कार्य समाप्त करके सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में राष्ट्रीय सभा भंग हो गई, ठीक है। चलिए अगला पार्ट, प्रश्न देखते हैं, आठवां। नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का सम्राट तानाशाह बना, यानी प्रश्न कह रहा है कि ये जो नेपोलियन है ये फ्रांस का सम्राट कब बना? पहले तानाशाह, फिर अपने आप को सम्राट घोषित कर दिया, तो किस सन में घोषित किया? उन्नीस सौ तीन सही है, उन्नीस सौ चार सही है, उन्नीस सौ पाँच सही है, या फिर उन्नीस सौ छः सही है। यानी नेपोलियन फ्रांस का सम्राट कब बना? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है उन्नीस सौ चार ईस्वी में। उन्नीस सौ चार ईस्वी में नेपोलियन फ्रांस का तानाशाह बन गया, सम्राट बन गया, ठीक है। चलिए, अब बहुत बार पूछा जाता है कि नेपोलियन कौन था, या नेपोलियन पर टिप्पणी लिखिए, या नेपोलियन के बारे में लिखिए। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि नेपोलियन क्या है, इसके बारे में भी जान लेते हैं।
आप डालेंगे नेपोलियन। यदि प्रश्न आ गया कि नेपोलियन पर टिप्पणी लिखिए तो आप हेडिंग डालेंगे ने-, नेपोलियन और लिखेंगे नेपोलियन का जन्म 15 अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में कोर्सिका द्वीप के मुख्य नगर अजासियो में हुआ था। इसके पिता का नाम चार्ल्स बोनापार्ट तथा माता का नाम लातितियो रोमोलिनो था। यह सन 1799 ईस्वी में फ्रांस का प्रथम कांसल मतलब दूत, दूत होता ना, अभी भी दूत होते हैं, हर देश के अपने दूत होते हैं, तो कांसल बना तथा सन 1804 ईस्वी में फ्रांस का सम्राट बन गया। स-, सन 1821 ईस्वी में सेंट हेलेना, सेंट हेलेना द्वीप पर इसकी मृत्यु हो गई। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं और आपको बताता चलूँ कि फ्रांस जो, जो नेपोलियन था वो 1815 ईस्वी में एक युद्ध हुआ था, वाटरलू का युद्ध। ध्यान रहे, बहुत इंपॉर्टेंट ये डेट और ये प्रश्न दसियों बार परीक्षा में पूछा जा चुका है कि नेपोलियन की पराजय कहाँ हुई। तो नेपोलियन की पराजय 1815 ईस्वी में वाटरलू के मैदान में हुई और उसके बाद उसको सेंट हेलेना द्वीप पर भेज दिया गया, जहां 1821 में उसकी मृत्यु हो गई। ठीक है, तो ये इसमें ये चीज़ें हैं, आपको जन्म, मृत्यु, उसके पिता माता का नाम, ये चीज़ें याद रखनी है और आप नेपोलियन को आराम से लिख लेंगे। ठीक है, चलिए एक बार मेरे साथ फिर से पढ़ लीजिए। ये, ये डेट आप याद रखेंगे, वाटरलू का मैदान याद रखेंगे जहां वो हारा था। चलिए पढ़ लीजिए मेरे बा-, मेरे साथ एक बार। नेपोलियन का जन्म, नेपोलियन का जन्म 15 अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में कोर्सिका द्वीप के मुख्य नगर अजासियो में हुआ था। इसके पिता का नाम चार्ल्स बोनापार्ट तथा माता का नाम लातितियो रोमोलिनो था। यह सन 1799 ईस्वी में फ्रांस का प्रथम कांसल, पहले कांसल दूत बना तथा सन 1804 ईस्वी में फ्रांस का तानाशाह और फिर सम्राट बन गया। सन 1821 ईस्वी में सेंट हेलेना द्वीप पर इसकी मृत्यु हो गई। ठीक है, मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। नौवां प्रश्न, ये तथ्य है, इसमें समझाने के लिए कुछ नहीं, केवल डेट आपको याद रखनी है। नेपोलियन ने इटली पर आक्रमण कब किया? सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में, सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में या फिर 1801 ईस्वी में। तो इसका सही जो विकल्प होगा, नेपोलियन ने इटली पर सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में आक्रमण किया। सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में विकल्प सही है। चलिए दसवें प्रश्न पे चलते हैं और समझते हैं।
दसवां प्रश्न है, 1804 की नागरिक संहिता संबंधित है। तो सबसे पहले हम लोग इस संहिता के बारे में समझ लें, ये नागरिक संहिता के बारे में समझ लें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। देखिए, जब 1804 ईस्वी में नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बना तो उसने कानून को किताबों का रूप दिया। संहिता मतलब संग्रह करना, कानूनों को संग्रहित किया, उसने कानूनों को लिखवाया। किसने लिखवाया? नेपोलियन ने लिखवाया। मैंने उत्तर भी बता दिया। तो नागरिक संहिता का मतलब होता है कि फ्रांस के नागरिकों के लिए जो उसने नियम बनाए, जो उसने नियम को संग्रह किया, उसे ही हम नागरिक संहिता कहते हैं। और संहिता का मतलब होता है संग्रह करना। तो उसने नियमों को लिखवाया। तो निश्चित रूप से उत्तर आप जान गए ये किससे संबंधित है, नेपोलियन से। ठीक है, फिर से एक बार देख लीजिए, 1804 की नागरिक संहिता संबंधित है नेपोलियन से। लेकिन कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि ना, नेपोलियन की नागरिक संहिता से आप क्या समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि आखिर 1804 की नेपोलियन की नागरिक संहिता है क्या। 1804 ईस्वी में फ्रांस का सम्राट बनने के बाद, 1804 ईस्वी में फ्रांस का सम्राट या तानाशाह बनने के बाद नेपोलियन ने नियमों को संग्रहित किया। संहिता का मतलब होता है संग्रह करना। तो उसने नियमों को किताबों का रूप दिया, लिखवाया, और अपनी इस नागरिक संहिता के द्वारा उसने फ्रांस में और, और वे क्षेत्र जो फ्रांस के अधीन थे, जिसको उसने जीता था, उसमें बहुत से सुधार किए। तानाशाह होने के बाद भी नेपोलियन अपने सुधारों के लिए जाना जाता है। तो परीक्षा की दृष्टि से ये 1804 की नागरिक संहिता बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। तो चलिए देखते हैं कि जो 1804 की नागरिक संहिता थी उसमें नेपोलियन ने कौन से सुधार किए। बहुत ही सरल है, पहले एक बार पढ़ते रहिए और व्याख्या को सुनते रहिए। 1804 ईस्वी की नागरिक संहिता, जिसे आमतौर पर नेपोलियन संहिता के नाम से भी जाना जाता है, इसने कौन से सुधार किया? अब शुरू हो रहा है, ध्यान से सुनिए। जन्म पर आधारित विशेषाधिकार को समाप्त कर दिए, यानी जो धनी लोग थे, जो सामंत वर्ग थे, वो जन्म से ही बड़े माने जाते थे और गरीब किसान जन्म से ही छोटे माने जाते थे। इस, इस गैर बराबरी चीज को उसने समाप्त कर दिया और कहा कि कानून के सामने सभी बराबर होंगे। ठीक है, उसने कानून के समक्ष बराबरी यानी सबको बराबर कर दिया और संपत्ति के अधिकार को सुरक्षित बनाया। पहले जो संपत्ति का अधिकार था केवल वहाँ के जमींदार, सामंत और अमीर वर्ग के लिए था, लेकिन इसने सभी के लिए संपत्ति के अधिकार को सभी लोगों के लिए सुरक्षित किया। ये दूसरा सुधार। इस संहिता को फ्रांसीसी नियंत्रण के क्षेत्रों में लागू किया गया, यानी जैसे डच है, ये गणतंत्र, डच गणतंत्र, स्विट्जरलैंड, इटली, जर्मनी, ये नेपोलियन इनको जीता था, ये फ्रांस का हिस्सा नहीं थे, लेकिन जब यहाँ जीता इसने इनको तो यहाँ भी इसने अपने प्रशासनिक विभाजनों को सरल बनाया और सुधार किए। इसने सामंती व्यवस्था को खत्म किया, बहुत इंपॉर्टेंट सुधार, जो जमींदार थे केवल जो कुछ ही लोग ज़मीन के मालिक हो सकते थे उसको खत्म कर दिया और अब किसानों को, को भी ज़मीन मिल सकती थी, किसान भी ज़मीन के मालिक हो सकते थे। किसानों को जो जो जमींदार दास बना लेते थे, भूदासत्व, तो उसने किसानों को दास प्रथा से मुक्ति दिलाई और जागीरदार जो वहाँ के जागीरदार थे उनके कर्जों से भी उन्हें मुक्ति दिलाई, उनके शुल्क उनके कर्ज से भी उन्हें मुक्ति दिलाई। तो इस तरह से देख रहे हैं कि तानाशाह होने के बाद भी जब उसने 1804 में कानूनों का संग्रह किया, कानून बनाए, तो उसने फ्रांस में बहुत सारे सुधार किए। ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको एक दो बार आप जरूर पढ़ लीजिएगा। मैंने समझा दिया है, बात आपको समझ में आ जाएगी। आज इतना ही, कल हम लोग इसके आगे जो है चलेंगे और देखेंगे कि अगले क्या प्रश्न होते हैं। इस तरह से छोटे-छोटे हिस्सों में मैं आपको पूरे पाठ आसानी से समझा दूंगा। आज इतना ही।